Hello Guys, Welcome to GYK Next Workout, The YouTube Channel आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वाकाउट के अंदर सेट और रेपिटिशन क्या होता है So, Let's Start a Video मान लिजे गाईज आप एक एक सेसाइज कर रहे हैं, Bench Press और आपको इसके बारा से पंदर रेपिटिशन के तीन सेट परफॉर्म करने हैं इस एकसेसाइज के अंदर जब आप बार को एक बार पुश कर रहे हैं, then down कर रहे हैं तो ये आपका एक रेपिटिशन होगा इसी तरह आपको बिना रेष्ट के बारा से पंदर रेपिटिशन परफॉर्म करने होगे तो ये आपका एक सेट होगा इसके बाद आपको थोरा रेष्ट लेना है 20, 40 या 60 सेकंड का अपने स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग और आपको सेम प्रोसेस दुबारा दोरा आना है तो ये आपका दूसरा सेट हो जाएगा इसी तरह आपको अपना लास सेट भी परफॉर्म करना होगा अब एक कुशन उठता है गाईज की एक्सेसाइज के अंदर सेट और रेपिटेशन का यूज क्यों किया जाता है तो गाईज सेट और रेपिटेशन की बदलत आप अपने मुसल में मैक्सिमम पंप ला सकते हैं और इससे आप अपने वर्काउट को गाईड भी कर सकते हैं और इससे आप अपने fitness goals को और अच्छी तरह से अचीव कर सकते हैं. If you like this video guys, please subscribe my youtube channel and press the bell icon for instant notification. Thank you so much.